वजन पचास किलो सो ग्राम पाया गया इसलिए वेस पल्दा के लिए अयोग्य घोशित की गई इस मामले को लेकर भारती ओलंपिक संग ने आंतराश्टी कुस्ती संग से कड़ा विरोध भी दर्ज किया है नेशनल पार्थिया ओलंपिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में है प्रदान मंत्री जिने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कार्यवाही करने के लिए उचित एक्षन देने के लिए भी उसको कहा गया था पार्थी रेसलर विनेश फोगाट पेरिस उलंपिक की स्परदा से बाहर होने पर एक वक्तव्य देना चाहता पार्थी रेसलर विनेश फोगाट को तई केटेगरी में ज्यादा वजन 100 ग्राम होने की वज़़ा से पेरिस उलंपिक से बाहर होना पड़ा है विनेश 50 केजी की केटेगरी में खेल रही थी इस परदा के लिए विनेश का वजन 50 किलोग्राम होना अनिवारे था UWW के नीमों और विनीमों के अनुसार सभी प्रतियोगिताओं के लिए सब्बंदित स्रेणी के लिए प्रतियक सुबह वजन माप का आयूजन किया जाता है अनुछेद अज्ज्यार के अनुसार यदि कोई एतलिट वजन माप प्रत्थम अथवा दिवती में भाग नहीं लेता है अथवा असफल हो जाता है तो उसे प्रतियोगिताओं से बाहर कर दिया जाता है और बीना किसी रेंग के अंतिमस्खान पर रखा जाता है 7 अगस्ट 2024 को 50 किलो ग्राम महिला कुष्टी के लिए वजन का निदारन 7 बज़ के 15 मिट और 7 बज़ के 30 मिट पेरिस समय के अनुसार रेपोचेज और फाइनल में भाग लेने वाले पहलवानों के लिए किया गया था विनेश का वज़न 50 किलो 100 ग्राम पाया गया इसलिए विस पर्दा के लिए अयोग्य गोशित की गई इस मामले को लेकर भारती ओलंपिक संग ने आंतराश्टी कुस्ति संग से कड़ा विरोध भी दर्ज किया है नेशनल पारती ओलंपिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में है प्रदान मंत्री जीने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कारेवाही करने के लिए उचित एक्षन देले के लिए भी उसको कहा गया विनेश मंगलवार 6 अगस्ट को तीन मुकाबले जित कर 50 केजी रेस्लिंग ओलंपिक में फाइनल में पहुचने वाली पहली भारती महिला रेस्टर बनी थी सेमी फाइनल में उन्होंने क्यूबा की पहलवान गुजमान लोपेजी को क्वार्टर फाइनल में उक्रेन की ओक्साना लिवाच और प्री क्वार्टर फाइनल में वर्ल्ड चेंपियन जापान की यूई सुसाकी को 3-2 से मात दी थी उन्हें बुद्वार 7 अगस्ट की रात करिब 10 बजे गोल्ड मेडल के अमरीकी रेसलर सारा एन हिल्डर ब्रांट से मुकाबला करना था जहां तक उनकी तैयारी है तूँ सहायता का प्रशन है पारत सरका ने विनेश फोगाद की उनकी आवशक्ता के अनुसार हर संबो सहायता प्रदान की है उनके लिए पार्सनल स्काप भी नियुक्त किये गए है जो अपने क्षेत्र के विशशग्य है उनके साथ हंगरी के विख्यात कोच ओलेर अकोस और फिजियो अर्श्विनी पार्टी हमेशा रहते है इनको ओलम्पिक के लिए इनके अतिरिक्त व्यक्तिकत सहायक स्टाप ज स्टेंथ और पैटिक लॉंबार्ड्स स्टेंथ और कंडिशनिंग विशशग्या अशमीनी जीवनपातिल फिजिवोथेरािपिस्ट मयंक सिंग करिया स्ट सेंथ और अर्विन श्फारिंग पार्टनर इनको पेरियस ओलम्पिक चक्र के लिए कूल 70,45,775 맞 दस दिन तक मैडरीट स्पेन के आंतराश्चिक्षन शिवीर के लिए अतिरीक्त वित्ती सहाईता इसके अलावा फ्रांस के बुलॉंच सुमेर में पूर्वा उलमपिक प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरीक्त सहाईता की है 2024 आंतराश्टी कुस्ति संग 2nd Raking Series में 6 जून से 9 जून 2024 4 दिन तक बुड़ा पेश्ट हंगरी में भाग लेने के लिए और 10 जून से 21 जून 2024 तक Tata Olympic Center हंगरी में आंतराश्टी प्रशेक्शन शिबिर के लिए अतिरिक्त सहायक स्थाप के लिए वित्ती सहायता की है स्टेंथ और एर कंडिशन कोच मिस्टर वाइने पैट्रिक लॉंबार्ड के लिए Tata Olympic Center हंगरी में 10 जून से 21 जून 2024 विश्च्व 11 दिन तक आंतराश्टी प्रश्च्वशन शिबिर में भाग लेने के लिए वित्ती सहायता की है 13 जुलाइ 2023 से 16 जुलाइ 2023 चार दिन तक बुड़ापेस्ट रंगरी में फॉर्ध रंकिंग सिरीज में भाग लेना और 10 से 16 जुलाई 2023, 16 दिन तक बुड़ापेश हंगरी में प्रस्टिक्शन शिबिर हेतू इसको वित्ती सहाईता की है वेल्लेकें बुल्गेरिया में 10-11-2022 से 3-12-2022 तक प्रस्टिक्शन के लिए वित्ती सहाईता दी है उनके रिहाय प्रकिरिया के लिए आवर्शक वुक्तर थरीदने के लिए भी वित्ती सहाईता की गई है 2020 टोक्टो ओलम्पिक चक्र में 1.13,98,224 रुप्य का आर्थिक सहयोग उसको किया गया था 224 पेरिस ओलम्पिक चक्र में भी टार्गेट ओलम्पिक पॉडियम स्कीम में 53,35,746 और वार्शी ट्रेनिंग अवन्स पर्धा केलेंडर में 17,10,000 पूल मिला के 17,45,75 रुपया हमारे खेलाडी को आर्थिक सहाईता करके उसको सक्षन करा गया दा इंडियन खबर सच आपके सामने